यानी कि हिंदी में जो पढ़ रहे थे हिंदी भाषा, बोलियां और साहित्य के बारे में, ठीक है। तो इसमें जो प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो पूछे गए हैं आपके, और किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसी में से आपको यहाँ पर मैं सारे क्वेश्चन कराने वाला हूँ, क्योंकि इससे रिलेटिव आपके सारे क्वेश्चन इसमें कंप्लीट हो जाएंगे चैप्टर में, ठीक है। तो अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, पिछली क्लास नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन है आज का पहला, मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा का काल। तो मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा का काल क्या रहा है? देखिए यहाँ पर अगर बात करें मध्यकालीन आर्य भारतीय आर्य भाषा का जो काल रहा है वो आपका 500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी तक रहा है, ठीक है। तो कब तक रहा है? 500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व तक। अब देखिए इसमें प्रा ये मध्यकालीन का हो गया। अगर यहाँ पे अगर आपसे पूछता प्राचीन भारतीय आर्य भाषा का काल, अगर यहाँ पे बात करें प्राचीन भारतीय आर्य भाषा का काल, आर्य भाषा का काल तो कब तक रहा है? अगर इसकी बात की जाए तो आपका 2000 ईस्वी से 2000 ईस्वी से 500 ईस्वी पूर्व, ठीक है, 500 ईस्वी पूर्व। अब देखिए, अब प्राचीन भारतीय आर्य के भाषा के अंतर्गत जो आती हैं इसमें आपकी वैदिक संस्कृत, ठीक है, वैदिक संस्कृत और आपकी लौकिक संस्कृत, ठीक है, लौकिक संस्कृत इसके अंतर्गत आती हैं प्राचीन भारतीय आर्य भाषा के। अब देखिए वैदिक संस्कृत की बात करूं तो 2000 ईस्वी पूर्व से, ठीक है, 2000 ईस्वी पूर्व से 800 ईस्वी पूर्व तक ये रहा। अब देखिए लौकिक संस्कृत की बात करूं तो 800 ईस्वी पूर्व से 500 ईस्वी पूर्व तक ये रहा आपका प्राचीन भारतीय आर्य भाषा। अब उसके बाद 500 ईस्वी से मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा, ठीक है, मध्यकालीन कब तक रही आपकी? 500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व तक। अब इसमें जो आती हैं, देखिए अब इसमें जो आती हैं आपकी, एक तो आती है पाली, ठीक है, तो पाली की अगर बात करूं तो पाली जो आती है 500 ईस्वी पूर्व से 1 ईस्वी तक, ठीक है, 1 ईस्वी तक क्या आती है आपकी पाली। उसके बाद इसमें है आपकी प्राकृत, ठीक है। और प्राकृतिक काल कब तक रहा आपका? पहली ईस्वी से, पहली ईस्वी से आपकी यानी कि 500 ईस्वी तक, ठीक है, 500 ईस्वी तक। उसके बाद इसमें अपभ्रंश, उसके बाद क्या रहा इसमें आपका अपभ्रंश, अपभ्रंश, अपभ्रंश कब से कब तक रहा आपका? 500 ईस्वी ईस्वी से 1000 ईस्वी तक, ठीक है, 1000 ईस्वी तक। तो ये मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा का। उसके बाद देखिए अगर यहाँ पे बात आती है आधुनिक भारतीय आर्य भाषा की, आधुनिक, अगर यहाँ पे बात करूँ आधुनिक भारतीय आर्य भाषा, आधुनिक भारतीय आर्य भाषा के बारे में, ठीक है, तो ये कब से कब तक रही आपकी? 1000 ईस्वी से अब तक, ठीक है, 1000 ईस्वी से अब तक। तो यहाँ पर इसको नोट कर लेना सबको, ठीक है, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन बनेंगे आपके सारे इससे रिलेटिव इसमें कवर हो जाएंगे। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है कौन सी बोली बिहारी नहीं है? तो कौन सी बोली जो है वो बिहारी नहीं है? देखिए अगर यहाँ पे बात करें भोजपुरी, तो भोजपुरी आपकी बिहारी है, मगही भी और मैथिली भी, ठीक है, तो ये बिहारी हैं। देखिए यहाँ पे एक चीज़ बता दूं आपको, तो बिहारी हिंदी की अगर बात करें, बिहारी हिंदी का जो विकास हुआ है, बिहारी हिंदी का विकास, अगर बात करें बिहारी हिंदी का विकास तो किस प्रकार से हुआ? देखिए बिहारी हिंदी की अगर बात आती है तो इसका विकास मागधी अपभ्रंश से हुआ है। कैसे हुआ है? मागधी अपभ्रंश से, ठीक है, तो इसका विकास मागधी अपभ्रंश से हुआ है। अब देखिए अगर यहाँ पे बात करें तो जयपुरी जो है ये आपकी बिहारी बोली के अंतर्गत नहीं आती है, ठीक है, ये काय की आपकी राजस्थानी है, ये काय की आपकी राजस्थानी, ठीक है, तो राजस्थान की बोली है, राजस्थान की बोली, ठीक है। इसका विकास की अगर बात करूं तो इसका विकास शौरसैनी अपभ्रंश से हुआ है। इसका विकास काय से हुआ आपका? इसका विकास शौरसैनी अपभ्रंश से, ठीक है, तो यहाँ पर इसको भी नोट कर लेना, शौरसैनी अपभ्रंश से, ठीक है, इसका विकास हुआ है। बाकी आपकी भोजपुरी, मगही, मैथिली बिहारी की उपभाषा है, ठीक है, तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ हुआ था? तो देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ था वो आपका देखिए कहाँ पर किया गया था, तो देखिए इसमें अगर बात करूँ तो जयभट्ट के शिलालेख में, ठीक है, तो देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग <clears throat> गुजरात के राजा थे जयभट्ट, ठीक है, ये कौन थे? गुजरात के राजा। तो गुजरात के राजा, ठीक है, गुजरात के राजा जयभट्ट के शिलालेख में इसका प्रयोग सर्वप्रथम किया गया था, ठीक है, तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना। अगला क्वेश्चन है, कौन सी प्राचीन भाषा नहीं है? तो कौन सी प्राचीन भाषा नहीं है? देखिए अब भाषा का जो विकास का क्रम है, अगर उसकी बात की जाए, भाषा का विकास क्रम, अगर भाषा के विकास क्रम की अगर बात करें तो किस प्रकार से हुआ है? देखिए सबसे पहले आपकी संस्कृत, ठीक है, संस्कृत के बाद आपकी पाली, पाली के बाद है आपका प्राकृतक, ठीक है, प्राकृत के बाद अपभ्रंश, अपभ्रंश, अपभ्रंश के बाद आपकी अवहट्ट, ठीक है, अवहट्ट, अवहट्ट के बाद आपकी प्राचीन हिंदी, ठीक है, प्राचीन हिंदी। तो कौन सी इसमें से नहीं है? देखिए अपभ्रंश भी है, प्राकृत है, संस्कृत भी, लेकिन पंजाबी कौन, तो पंजाबी भाषा नहीं है, ठीक है, तो प्राचीन भाषा के अंतर्गत पंजाबी भाषा नहीं आती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश की नहीं है? तो इनमें से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश की नहीं है? देखिए यहाँ पे अगर बात करें मेवाती की, तो मेवाती यहाँ पे ये जो बोली है मेवाती, तो ये राजस्थान की बोलियाँ हैं। कहाँ की है? राजस्थान की बोलियाँ, ठीक है, राजस्थान की बोली है मेवाती। और इसकी जो बोलियाँ हैं, अगर यहाँ की बात करें राजस्थान की, तो इसमें देखिए मेवाती आती है, मेवाती आती है, ठीक है, मारवाड़ी भी है आपकी, मारवाड़ी, मारवाड़ी और मालवी, मालवी, ठीक है, जयपुरी। तो ये जो बोलियां हैं ये राजस्थान की बोलियां हैं, ठीक है। लेकिन भोजपुरी, कन्नौजी, ब्रज जो है ये उत्तर प्रदेश की बोलियां हैं, ठीक है। तो ये आपकी उत्तर प्रदेश की बोलियां हैं, तो ये आपकी उत्तर प्रदेश की बोलियां हैं। मेवाती आपकी राजस्थान की बोली है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मथुरा और वृंदावन में मुख्यतः कौन सी बोली बोली जाती है? तो मथुरा और वृंदावन की अगर बात करें तो इसमें आपकी कौन सी बोली बोली जाती है? देखिए अगर संस्कृत की बात करूं तो यहाँ पर देखिए तो मथुरा और वृंदावन जो बोली जाती है आपकी ब्रज भाषा बोली जाती है, ठीक है। कौन सी बोली जाती है? ब्रज भाषा बोली जाती है। मारवाड़ी की बात करें तो राजस्थान पश्चिमी की भाषा है, ठीक है, राजस्थान पश्चिमी, तो यहाँ पर इसको भी नोट कर लेना, राजस्थान पश्चिमी आपकी मारवाड़ी बोली जाती है। और मराठी की बात करें तो ये महाराष्ट्र में बोली जाती है, ठीक है। कहाँ पर बोली जाती है? महाराष्ट्र में, ठीक है। तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना। अब देखिए एक चीज़ और नोट करना, भोजपुरी की अगर बात करूँ, भोजपुरी, तो भोजपुरी कहाँ कहाँ पर बोली जाती है? बिहार और उत्तर प्रदेश में, ये पूछ लेता है तो बिहार और आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है। अब देखिए कुमाऊनी और नोट कर लेना, कुमाऊनी यहाँ पर कुमाऊनी, तो कुमाऊनी कहाँ बोली जाती है आपकी? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, ठीक है, उत्तराखंड और आपकी हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में, क्योंकि ये पूछ लेता है तो इसलिए इसको यहाँ पर भी नोट कर लेना, ठीक है। चलिए, उत्तर प्रदेश में कौन सी भाषा नहीं बोली जाती है? तो उत्तर प्रदेश में कौन सी भाषा नहीं बोली जाती है? देखिए यहाँ पे अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश में तो देखिए ब्रज भाषा बोली जाती है, ठीक है, ब्रज भाषा अवधी भी बोली जाती है, कन्नौजी बोली जाती है, लेकिन पहाड़ी भाषा उत्तर प्रदेश में नहीं बोली जाती है, ठीक है, क्योंकि यह उत्तराखंड की बोली है। कहाँ की आपकी? उत्तराखंड की बोली है, ठीक है, ये उत्तराखंड की बोली है आपकी पहाड़ी, ठीक है। बाकी आपकी ब्रजभाषा अवधी उत्तर प्रदेश, कन्नौजी उत्तर प्रदेश में बोली जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, किस क्षेत्र की बोली को, किस क्षेत्र की बोली को काशिका कहा जाता है? तो किस क्षेत्र की बोली को काशिका कहा जाता है? देखिए यहाँ पर अगर बात करें तो किस क्षेत्र की बोली को काशिका कहा जाता है? देखिए तो यहाँ पर तो भाषाई अनुसार काशिका एक भारतीय आर्य भाषा, ठीक है, ये क्या है? काशिका की अगर बात कर तो भाषाई परिवार के आधार पर, भाषाई परिवार के आधार पर, भाषाई परिवार के अनुसार, अनुसार काशिका एक भारतीय आर्य भाषा, ठीक है, ये क्या है? काशिका भा एक भारतीय आर्य भाषा, एक भारतीय आर्य भाषा है, ठीक है, तो भारतीय आर्य भाषा है। अब जो कहाँ पर बोली जाती है, देखिए तो जो आपकी अगर इसकी बात करूँ जो वाराणसी व उसके आसपास के क्षेत्रों में बोली जाती है, जो वाराणसी, देखिए इनको नोट कर लेना, जो वाराणसी व उसके आसपास के क्षेत्रों में बोली जाती है, उसके आसपास, ठीक है, उसके आसपास के क्षेत्र में बोली जाती है, ठीक है, तो क्षेत्र में बोली जाती है। अब देखिए अब कसिका भाषा की अगर यहाँ से बात करूँ, कसिका, कासिका, तो कासिका भाषा का विस्तार जो हुआ है, कासिका भाषा का विस्तार, अगर इसके विस्तार की बात करूं तो भोजपुरी भाषा के क्षेत्र पश्चिमी हिस्से से लेकर अवधी भाषा के क्षेत्र तक है, ठीक है। तो देखिए कसिका भाषावादी जिले जो हैं, अगर इसकी बात करूं तो आपका वाराणसी आता है और इसमें आपका आजमगढ़ आता है, ठीक है, आजमगढ़ भी आता है, इलाहाबाद भी आता है, इलाहाबाद भी इसके क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अब देखिए इसका कसिका नाम पड़ा कैसे, इसका जो कसिका जो नाम पड़ा कसिका, तो काशी के नाम पर पड़ा इसका नाम, ठीक है, किसके नाम पर पड़ा, काशी के नाम पर, ठीक है, तो काशी के नाम पर इसका नाम काशिका पड़ा, इस भाषा का नाम, ठीक है, तो इसको यहाँ पर भी नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। खड़ी बोली निकली है, तो खड़ी बोली कहाँ से निकली है? देखिए खड़ी बोली की अगर बात करें तो खड़ी बोली जो आती है आपकी पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है, ठीक है, ये कहाँ के अंतर्गत आती है? पश्चिमी हिंदी के उपभाषा के अंतर्गत, पश्चिमी हिंदी के उपभाषा के अंतर्गत, ठीक है, उपभाषा के अंतर्गत आती है आपकी पश्चिमी हिंदी, ठीक है। अब देखिए पश्चिमी हिंदी उपभाषा के अंतर्गत जो आती हैं, अब क्या क्या आती हैं, तो इसमें आपकी कोरबी हो गई, ठीक है, कोरबी हो गई, बांगरू हो गई, बांगरू हो गई, हरियाणवी हो गई, हरियाणवी, और आपकी ब्रज भाषा हो गई, ब्रज भाषा या बुंदेली, बुंदेली और कन्नौजी, ठीक है, कन्नौजी। तो ये तो आती है पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत। अगर यहाँ पे बात करें पूर्वी हिंदी के अंतर्गत, तो पूर्वी हिंदी में क्या क्या आती है? देखिए पूर्वी की अगर बात करूँ तो पूर्व में आपकी अवधी आती है, ठीक है, अवधी आती है, बघेली आती है, पूर्वी अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ी, तो ये पूर्वी भाषा के, पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। अब देखिए बिहारी की अगर बात करूं तो बिहारी के जो अंतर्गत आती है वो आपकी भोजपुरी हो गई, ठीक है, भोजपुरी हो गई, मगही हो गई, मैथिली, मगही, मैथिली, मगही और मैथिली, तो ये बिहारी हिंदी के अंतर्गत आती हैं। अब देखिए यहाँ पे अगर बात करें राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत क्या क्या आती है, तो राजस्थानी की हिंदी की अगर बात करूँ तो इसमें आपकी मारवाड़ी हो गई, ठीक है, मारवाड़ी हो गई, जयपुरी हो गई, जयपुरी या डुंडाली, ठीक है, या डुंडाड़ी।
ढूंढाड़ी, ढूंढाड़ी हो गई, मेवाती और मालवी, मेवाती और मालवी, ठीक है, मेवाती मालवी, तो ये जयपुरी के अंतर्गत आती हैं, इनको भी नोट कर लेना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? तो हिंदी खड़ी बोली जो है किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? देखिए हिंदी की अगर बात करें तो हिंदी खड़ी बोली जो आपकी निकली है वो शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित हुई है, ठीक है। कैसे हुई है? शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित हुई है, ठीक है। तो इसमें आपकी पश्चिमी हिंदी, राजस्थान, ब्रजभाषा इसमें आती है, ठीक है। तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कन्नड़ का संबंध किस भाषा परिवार से है? तो कन्नड़ का संबंध किस भाषा परिवार से है? देखिए यहाँ पे अगर बात करें कन्नड़ का, तो कन्नड़ का जो संबंध आता है वो आपका द्रविड़ भाषा परिवार से है। किससे है? द्रविड़ भाषा परिवार से है। अब इसमें द्रविड़ भाषा परिवार में क्या-क्या भाषा आती हैं, तो उसमें देखिए अब इसमें आपकी तमिल, तमिल, तेलुगु, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, कन्नड़, मलयालम, मलयालम, मलयालम और आपकी द्रविड़, ठीक है, द्रविड़। तो ये द्रविड़ भाषा के परिवार के अंतर्गत आती हैं, तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना। देखिए अब यहाँ पे भारतीय भाषा परिवार की अगर बात करूँ, भारतीय भाषा परिवार के अंतर्गत जो आती हैं तो इसमें आपकी संस्कृत हो गई, ठीक है, संस्कृत हो गई, पाली हो गई, पाली हो गई, प्राकृतक हो गई, अपभ्रंश हो गई, अपभ्रंश हो गई, हिंदी हो गई, उड़िया हो गई, हिंदी, उड़िया, बंगाली, बंगाली, पंजाबी आदि भाषाएं इसमें आपकी आती हैं, ठीक है। तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ब्रज भाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? तो ब्रज भाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? देखिए ब्रज भाषा का जो विकास हुआ है वो आपका, देखिए आधुनिक आरती आर्य भाषाओं में से जो ब्रज भाषा है, तो देखिए ये आपकी शौरसेनी से हुआ है। इसका विकास कहाँ से हुआ है? शौरसेनी से हुआ है, ठीक है। तो इसमें आपकी जितनी भी बोलियां हैं, देखिए शौरसेनी का विकास अपभ्रंश से हुआ है, तो इस चीज़ को यहाँ पर नोट कर लेना, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ कौन सा है? तो हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ जो है वो कौन सा है? देखिए यहाँ पे अगर बात करूँ तो हिंदी भाषा का प्रमाणिक ग्रंथ जो है वो पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज रासो है। किसके द्वारा रचित है? तो ये चंद्रबरदाई द्वारा रचित है। ठीक है, तो ये चंद्रबरदाई ने लिखा है पृथ्वीराज रासो, चंद्रवरदाई, चंद्रवरदाई ने लिखा है पृथ्वीराज रासो। तो इस महाकाव्य में जो है पृथ्वीराज चौहान के, इसमें क्या है, पृथ्वीराज चौहान के जीवन चरित्र का वर्णन है। ठीक है, यहाँ पर इसको नोट कर लेना, पृथ्वीराज के जी, पृथ्वीराज चौहान के, पृथ्वीराज चौहान के, चौहान के जीवन चरित्र का वर्णन है। ठीक है, जीवन चरित्र का वर्णन है। ठीक है, तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना। देखिए पृथ्वीराज रासो हिंदी के वीर रस का सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य है। ये काय का है? वीर रस का। तो वीर रस का सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य है, सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य है। ठीक है, महाकाव्य है, तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा हिंदी साहित्य का काल विभाजन नहीं है? तो इसमें से कौन सा हिंदी साहित्य का काल विभाजन नहीं है? देखिए अगर यहाँ पे बात करें, आधुनिक काल भी है, भक्ति काल भी है, रीति काल भी है, लेकिन आपका संयुक्त काल नहीं है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे अगर बात करें तो हिंदी साहित्य का काल को जो विभाजन किया गया है, तो हिंदी साहित्य का देखिए आदि काल सबसे पहले आता है, आदि काल, आदि काल, तो इसका विभाजन 1050 ईस्वी से 1375 ईस्वी। ठीक है, उसके बाद पूर्व मध्यकाल की अगर यहाँ पे बात करें, पूर्व मध्यकाल, पूर्व मध्यकाल या जिसे कहते हैं भक्ति काल। ठीक है, ये आपका 1375 विक्रम संवत, ठीक है, विक्रम संवत 1700 विक्रम संवत। ठीक है, और उसके बाद उत्तर मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल की अगर बात करें तो 1700 ईस्वी से आपका 1900 ईस्वी तक। ठीक है, अब आधुनिक काल की अगर बात आती है, आधुनिक काल, तो आधुनिक काल आपका 1850 ईस्वी से अब तक, ठीक है, अब तक विभाजित। तो इस तरीके से इसको विभाजित किया गया है, इनको भी यहाँ पर नोट कर लेना। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इलाहाबाद में बोली जाने वाली बोली कौन सी है? तो इलाहाबाद में बोली जाने वाली बोली जो है वो कौन सी है? देखिए इलाहाबाद में जो बोली जाती है तो यहाँ पर अवधी बोली जाती है, ठीक है। क्या बोली जाती है? अवधी बोली जाती है, ठीक है। तो ये विशेष रूप से मध्यकाल में जो अवधी भाषा थी तो ये मध्यकाल से लेकर प्रचलन है, ठीक है। देखिए अब इसकी प्रथम कृति देखिए तो ये आपकी मध्यकाल में प्रचलन में थी, विशेष रूप से मध्यकाल में प्रचलन में थी। इसकी प्रथम कृति मुल्ला दाऊद द्वारा तेरह सौ पचहत्तर में रचित चंद्रायन थी, ठीक है। इसे लोरका के नाम से भी जान चंद्रयान जो थी। इसके बाद जो यहाँ पे अवधी भाषा का प्रयोग क्षेत्र की अगर बात करूँ, देखिए अवधी भाषा का जो क्षेत्र है, अगर यहाँ से बात की जाए अवधी भाषा का क्षेत्र, तो इसका जो क्षेत्र है तो अयोध्या, अयोध्या, अयोध्या में बोली जाती है, लखनऊ, ठीक है, लखनऊ है, इलाहाबाद है, इलाहाबाद, और आपका रायबरेली, रायबरेली, ठीक है, रायबरेली, सीतापुर, सीतापुर, फैजाबाद, गोंडा, प्रतापगढ़, ठीक है, फैजाबाद, गोंडा, प्रतापगढ़, गोंडा, प्रतापगढ़। तो इनको नोट करना, यहाँ पर आपकी अवधी बोली जाती है। अब देखिए ब्रज भाषा की बात करूँ तो ब्रज भाषा का क्षेत्र जो है मथुरा, आगरा, मथुरा, आगरा, अलीगढ़, अलीगढ़, मैनपुरी, मैनपुरी, धौलापुरी, धौलापुरी। तो यहाँ पर आपकी ब्रजभाषा बोली जाती है। अब खड़ी बोली की बात करें तो खड़ बोली आपकी मेरठ, बिजनौर, मेरठ, बिजनौर, रामपुर, मुरादाबाद, मुरादाबाद, सहारनपुर, देहरादून, अंबाला, सहारनपुर, देहरादून, अंबाला, ठीक है, सहारनपुर, देहरादून, देहरादून, अंबाला, ठीक है। तो यहाँ पर ये बोली जाती है। अब देखिए भोजपुरी की अगर बात करूँ तो भोजपुरी में आपका भोजपुर, भोजपुर, बनारस, बनारस, जौनपुर, मिर्जापुर, जौनपुर, मिर्जापुर, जौनपुर, मिर्जापुर, गाजीपुर, गाजीपुर, बलिया, गोरखपुर, तो इनको नोट करते चलना, बलिया, गोरखपुर, गोरखपुर, देवरिया, बस्ती, आजमगढ़, ठीक है, देवरिया, बस्ती, आजमगढ़। तो यहाँ पर आपकी भोजपुरी बोली जाती है, तो इसको यहाँ पर भी नोट कर लेना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हिंदी आकृति की दृष्टि से निम्नलिखित में से किस प्रकार की भाषा है? तो हिंदी आकृति की दृष्टि से अगर यहाँ पे बात करें तो ये आपकी श्लिष्ट योगात्मक भाषा है, श्लिष्ट योगात्मक भाषा है, ठीक है। देखिए श्लिष्ट योगात्मक या इसे हम वियोगात्मक प्रकार की भाषा भी कह सकते हैं, ठीक है, वियोगात्मक, तो वियोगात्मक प्रकार की भाषा भी इसे कहते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को भी यहाँ पर नोट कर लेना। देखिए अयोगात्मक की बात करूँ तो ये आपकी चीनी भाषा मंदारिन, ठीक है, तो ये चीनी भाषा, ठीक है, चीनी भाषा मंदारिन की है, ठीक है, चीनी भाषा मंदारिन, मंदारिन अयोगात्मक प्रकार की भाषा है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको नोट कर लेना। अब देखिए अल्शिष्ट की बात करूँ तो ये द्रविड़ भाषा, ठीक है, तो द्रविड़ भाषा के अंतर्गत आती है, द्रविड़ भाषा, द्रविड़ भाषा एल्जिस्ट योगात्मक प्रकार की भाषा है, तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। छत्तीसगढ़ी किस प्रकार की बोली है? तो छत्तीसगढ़ी की अगर बात करें तो छत्तीसगढ़ी जो है आपकी किस प्रकार की बोली है? देखिए छत्तीसगढ़ी जो आपकी पूर्वी हिंदी है, ठीक है, कैसी है? पूर्वी हिंदी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हिंदी भाषा की कितनी व्याख्यात बोलियां हैं? तो हिंदी भाषा की कितनी व्याख्यात बोलियां हैं? तो हिंदी भाषा की आठ विख्यात बोलियां हैं। कितनी हैं? आठ विख्यात बोलियां हैं। हिंदी भाषा की पांच उपभाषाएं हैं, ठीक है। हिंदी भाषा की क्या है अगर बात करें तो पांच उपभाषा, पांच उपभाषा हैं, ठीक है। इसमें कौन कौन सी आती हैं? देखिए पश्चिमी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी और आपकी राजस्थानी हिंदी, राजस्थानी हिंदी, पहाड़ी हिंदी, पहाड़ी हिंदी और आपकी बिहारी हिंदी, ठीक है, बिहारी हिंदी। तो ये पांच प्रकार की उपभाषा हैं और अट्ठारह बोलियां हैं, ठीक है। कितनी बोलियां हैं? तो देखिए <clears throat> हिंदी भाषा की कितनी विख्यात बोलियां? आठ बोलियां हैं और अट्ठारह बोलियां हैं, तो इसको भी नोट करना, अट्ठारह बोलियां हैं, अट्ठारह प्रकार की, ठीक है। तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना।
चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, हड़ौती बोली है, तो हड़ौती बोली क्या है? देखिए हड़ौती जो बोली है तो ये आपकी दक्षिणी राजस्थान की बोली है, ठीक है, किसकी है? दक्षिणी राजस्थान की बोली है। अब देखिए यहाँ पे अब पश्चिमी की अगर बात करें, यहाँ पे पश्चिमी, तो पश्चिमी राजस्थान की बोली के अंतर्गत जो आती है इसमें आपकी मारवाड़ी, ठीक है, मारवाड़ी आती है, इसमें आपकी मेवाड़ी आती है। यहाँ पर नोट कर लेना, मारवाड़ी, मेवाड़ी, बागड़ी, बागड़ी, शेखावटी, शेखावटी, डारकी, डारकी, बीकानेरी, बीकानेरी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर बात करूँ दक्षिणी हिंदी के अंतर्गत क्या क्या आती है, तो दक्षिणी में जो आती है दक्षिणी, दक्षिणी और पूर्वी राजस्थानी, यहाँ पर इसको नोट कर लेना, दक्षिणी और पूर्वी राजस्थानी, ठीक है। दक्षिणी और पूर्वी राजस्थानी की अगर बात करूँ तो इसमें जो आती है आपकी, तो इसमें दक्षिणी पूर्वी राजस्थानी की अगर बात करूँ तो इसमें आपकी रांगड़ी, ठीक है, रांगड़ी और सौंधाबड़ी, रांगड़ी और सौंधबाणी, ठीक है, तो ये आती हैं दोनों। अब उत्तर पूर्वी की अगर बात करूँ, उत्तर पूर्वी राजस्थान की, उत्तर पूर्वी राजस्थान की अगर बात करूँ तो इसमें जो आती हैं उत्तर पूर्वी में, तो देखिए इसमें आपकी अहीरवटी, अहीरवटी,
अरे देंगे तो है ही अपनी नाम को देंगे।
अहीरवटी और मेवाती, तो ये आती हैं दो प्रकार की, ठीक है, तो इस चीज़ को भी यहाँ पर नोट कर लेना। अब देखिए मध्य पूर्वी की अगर बात करूँ, मध्य पूर्वी, तो मध्य पूर्वी में जो आती हैं आपकी, तो इसमें ढूंढारी यानी कि जयपुरी हड़ौती, ठीक है, तो ये इसमें आती हैं, तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना, ठीक है।
कहेंगे हम तो बकवास होंगे जब करेंगे तो।
तो यहाँ पर हड़ौती कौन सी में आती है आपकी, पूर्वी राजस्थानी में, ठीक है, तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना।
और जब काम नहीं करते तो। और अब भी बात है जब काम नहीं करते तो।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, गाजीपुर में बोली जाने वाली बोली प्रमुख कौन सी है? देखिए गाजीपुर की अगर बात करूँ तो गाजीपुर में बोली जाने वाली प्रमुख बोली कौन सी है, तो यहाँ पर भोजपुरी बोली जाती है, ठीक है, कौन सी बोली जाती है? भोजपुर बोली जाती है, ठीक है, तो भोजपुरी यहाँ पर बोली जाती है, इसको यहाँ पर नोट कर लेना। तो आज के टॉपिक में इतना ही, कल इसमें मिलेंगे अगले के आगे के क्वेश्चनों के साथ जो क्वेश्चन इसमें बनते हैं। तो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना, पिछली क्लास नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, वहाँ से जाके उनको देख लीजिए। तो जब तक के लिए धन्यवाद।